नमस्कार दोस्तों, हिंदी टेक मंत्रा चैनल में आपका स्वागत है। दोस्तों अगर आपके भी पैन कार्ड से आधार नंबर लिंक नहीं है तो दोस्तों आप ऑनलाइन जाकर पैन कार्ड से आधार नंबर लिंक कैसे कर सकते हैं, आज के इस वीडियो में हम उसी के बारे में एक्सप्लेन करने वाले हैं। जानने के लिए दोस्तों वीडियो के साथ बने रहिए और अभी तक अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। तो दोस्तों चलते हैं हम वीडियो की तरफ। उसके लिए दोस्तों सबसे पहले हम ओपन कर लेते हैं गूगल क्रोम ब्राउज़र और वहाँ पर दोस्तों हम इनकम टैक्स का जो ऑफिशियल साइट का लिंक है उसे हम ओपन कर लेते हैं। अगर आपको चाहिए तो दोस्तों आप ई फाइलिंग डालकर भी गूगल क्रोम ब्राउज़र पर सर्च कर सकते हैं। आपके सामने इनकम टैक्स का ऑफिशियल साइट का लिंक ओपन हो जाता है। जैसा कि दोस्तों ऑफिशियल साइट का लिंक हमने ओपन कर लिया और यहाँ पर देखिए सेकंड नंबर पर लिंक आधार का ऑप्शन दिख रहा है। तो दोस्तों पैन कार्ड से आधार नंबर लिंक करने के लिए हमें इसी ऑप्शन पर क्लिक कर लेना है। तो दोस्तों जैसे हम लिंक आधार के ऑप्शन पर क्लिक करते हैं तो हमारे सामने देखिए कुछ इस तरीके से इंटरफेस ओपन हो जाता है। यहाँ पर हमसे दोस्तों कुछ डिटेल्स पूछी जा रही हैं, तो चलते हैं दोस्तों वो सारी डिटेल्स हम प्रॉपरली यहाँ पर हम फिल कर लेते हैं। जैसे कि दोस्तों हम यहाँ पर हमारे पैन कार्ड से आधार कार्ड लिंक करने जा रहे हैं तो हमें ध्यान में ये रखना है कि हमारे आधार कार्ड पे जो डिटेल्स है वो पैन कार्ड से मैच होना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि दोस्तों अगर हमारे आधार कार्ड का जो डिटेल हो पैन कार्ड से मैच नहीं करेगा, जैसा कि नाम और डेट ऑफ बर्थ, तो हमारा जो एप्लीकेशन है लिंकिंग का वो रिजेक्ट हो सकता है। ठीक है, तो हमने जैसा कि देख लिया है हमारा जो है डिटेल्स, अब हम ट्राई करते हैं अपडेट करने के लिए। ठीक है, तो यहाँ पर हम पैन नंबर मेंशन कर लेते हैं और नीचे आधार नंबर मांग रहा है तो वहाँ पर हमारा आधार नंबर भी प्रॉपरली मेंशन कर लेते हैं। ठीक है, उसके बाद दोस्तों यहाँ पर थर्ड नंबर पे देखिए नेम एज पर आधार, मतलब दोस्तों हमारे आधार कार्ड पे जो भी नाम लिखा हुआ है वो प्रॉपर हमें फिल करना है, उसमें ज़रा भी स्पेलिंग मिस्टेक नहीं करना है। दोस्तों जैसे ही ये सारी डिटेल्स हम फिल कर लेते हैं उसके बाद नीचे देखिए दो चेक बॉक्स दिया गया है। फर्स्ट में लिखा है दोस्तों I have only year of birth in Aadhaar card, मतलब दोस्तों अगर आपके आधार कार्ड पर सिर्फ और सिर्फ ईयर ऑफ बर्थ लिखा हुआ है, पूरा डेट ऑफ बर्थ नहीं लिखा हुआ है, तो आपको इस चेक बॉक्स पर क्लिक कर लेना है, अदरवाइज आपको इसे ब्लैंक ही रहने देना है। और सेकंड नंबर पर दोस्तों लिखा है I agree to validate my Aadhaar details, मतलब दोस्तों आपको इस चेक बॉक्स पर क्लिक करना मैंडेटरी है, तभी आपका आधार कार्ड से पैन कार्ड से आधार कार्ड लिंक होगा। तो जैसे इस पर हम टिक कर लेते हैं और उसके बाद हम लिंक आधार पे क्लिक कर लेते हैं। दोस्तों लिंक आधार के ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद हमारे दिए गए मोबाइल नंबर पर एक OTP भेज दिया जाता है। अभी वो OTP दोस्तों हम यहाँ पर प्रॉपरली फिल कर लेते हैं और OTP fill करने के बाद दोस्तों वैलिडेट के ऑप्शन पर क्लिक कर लेते हैं।
दोस्तों जैसे ही हम वैलिडेट के ऑप्शन पर क्लिक करते हैं तो हमारा जो एप्लीकेशन है पैन कार्ड से आधार कार्ड लिंकिंग का वो सक्सेसफुली ई फाइलिंग पोर्टल पर सबमिट हो जाता है। तो दोस्तों एप्लीकेशन स्टेटस जानने के लिए चलते दोस्तों ओके बटन पे क्लिक कर लेते हैं और बैक हो जाते हैं। और यहाँ पर देखिए थर्ड नंबर पर लिंक आधार स्टेटस का ऑप्शन दिख रहा है। स्टेटस चेक करने के लिए दोस्तों हम इसी ऑप्शन पर क्लिक कर लेते हैं। ठीक है दोस्तों, जैसे हम लिंक आधार स्टेटस के ऑप्शन पर क्लिक करते हैं तो हमारे सामने देखिए कुछ इस तरीके से विंडो ओपन हो जाता है। और यहाँ पर देखिए दोस्तों हमें दोबारा से पैन नंबर और आधार नंबर मेंशन करना है। तो हमने जो भी एप्लीकेशन के टाइम पे पैन नंबर और आधार नंबर मेंशन किया था वो दोबारा से यहाँ पर हम मेंशन कर लेते हैं। और राइट साइड में देखिए दोस्तों व्यू लिंक आधार स्टेटस का ऑप्शन दिख रहा है, उसके बाद हम इसी ऑप्शन पर क्लिक कर लेते हैं। दोस्तों जैसे ही हम व्यू लिंक आधार स्टेटस के ऑप्शन पर क्लिक करते हैं तो हमारे सामने हमारा जो पैन और आधार का लिंकिंग है उसका स्टेटस ओपन हो जाता है। और यहाँ पर देखिए हमारा जो स्टेटस है ओपन होकर आया है, यहाँ पर पढ़ लेते हैं। Aadhaar PAN linking failed due to name mismatch to update your name in PAN, please contact NSDL। मतलब दोस्तों हमारा जो पैन कार्ड पे नाम है वो थोड़ा रॉन्ग है, इसके लिए दोस्तों हमारा पैन कार्ड से आधार कार्ड लिंक नहीं हुआ है। तो उसके लिए दोस्तों हमें पहले क्या करना होगा, हमें हमारे पैन कार्ड पे जो नाम है उसे हमें सही करा लेना है। उसके बाद आधार कार्ड लिंक करेंगे तो हमारा आधार कार्ड सक्सेसफुली लिंक हो जाएगा। दोस्तों वीडियो पूरा देखने के बाद हमें उम्मीद है कि पैन कार्ड से आधार कार्ड लिंकिंग का जो प्रोसेस है आपको समझ में आ गया होगा। तो दोस्तों वीडियो अगर अच्छा लगा हो तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा और दोस्तों के साथ शेयर करना मत भूलिएगा। तो इसी के साथ चलते हैं दोस्तों, वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद और मिलते हैं ऐसे ही किसी और जानकारी भरी वीडियो के साथ।